Hi friends, welcome to my channel Super Trader Lakshya. यहाँ पे बात करें किस तरीके से आप प्लान कर सकते हो कल का दिन, क्या फिलहाल सेटअप दिख रहा है और क्या किस तरीके से आपको ट्रेड करना है, क्योंकि इंपॉर्टेंट ये है कि कई लोग यहाँ पे ऑप्शन बाइंग कर रहे हैं और प्रॉब्लम ये है कि राइट नाउ ऑप्शन बाइंग में पैसे नहीं बन रहे हैं। मैंने कुछ दिन पहले वीडियो बनाया था कि जो इवेंट है इसके बाद इसके बारे में मैंने ये भी कहा था कि विक्स हाई रहेगा और जब भी विक्स हाई रहेगा तो आपका जो प्रीमियम में आपको मिलता था 100 परसेंट टू हंड्रेड परसेंट वो नहीं मिलेगा, 30 40 50 परसेंट मिलना भी मुश्किल हो जाएगा। तो प्रीमियम की वैल्यू अभी भी हाई है और विक्स भी हाई है और इसीलिए आप देखेंगे कि बड़ा बड़ा फॉल आ रहा है, उसके बाद भी आप एब्सोल्यूट वैल्यू में ऑप्शन में आप पैसे नहीं बना रहे हो, लेकिन हाँ आप हाई पे शॉर्ट कर रहे हो, लो तक जा रहा है, बुक कर रहे हो, जो कि प्रिसीजन चाहिए वो ही पैसा बना रहा है, अदरवाइज थोड़ी दिक्कत है। तो यहाँ पे क्या कर सकते हो, ऑप्शन सेलिंग। ऑप्शन सेलिंग में पैसा बन रहा है। मैं आपको सही बताऊं, ऑप्शन सेलिंग अपनी जो सेलर्स हैं वो अपनी जिंदगी का बेस्ट टाइम जी रहे हैं और आपको भी वही करना चाहिए। हाँ, एक बात है कि अगर अचानक से कुछ होगा तो अपनी जिंदगी का सबसे बुरा ट्रेड भी देख सकते हैं, लेकिन फिलहाल के लिए ऐसा नहीं हो रहा है, तो शॉक्स नहीं है मार्केट में, इसलिए उनको फायदा है। तो मैं आपको यही कहूंगा, अगर आपको लगता है आप बुलिश हो तो आप पुट सेल करो, बियरिश हो तो कॉल सेल करो, रादर देन बाइंग इट। अब यहाँ पे बात करेंगे कि फिलहाल क्या सेटअप है। तो राइट नाउ मार्केट अच्छा खासा करेक्शन दिया, हाई पॉइंट से आप देखेंगे तो 17,117 पे क्लोजिंग दी है, इंगल्फिंग कैंडल बना है और यहाँ पे आप अगर देखेंगे तो एचडीएफसी बैंक ने बैंक निफ़्टी को संभाला। अदरवाइज आप देखेंगे बैंकों में भी काफी पिटाई, काफी सारे स्टॉक में पिटाई, मतलब नहीं बोलूंगा लेकिन मैं कहूंगा कि हाई पॉइंट से मुड़ चुका है मार्केट। और अगर यहाँ से कोई भी बुरी न्यूज आती है, क्योंकि हमारे लिए सबसे बुरी न्यूज ऑलरेडी चल रही है जो कि है क्रूड ऑयल। अगर आप क्रूड ऑयल का प्राइस देखेंगे तो एक सौ बारह, वन हंड्रेड थर्टीन डॉलर के आसपास है, वन हंड्रेड फोर डॉलर के आसपास, 103 पे मैंने यही कहा था, 97 से एक डब्ल्यू बॉटम बना है, यहाँ से अगर 105 क्रॉस हुआ तो 115 तक हम जा सकते हैं, 113 पहुंच चुके हैं। जिन लोगों ने ऑयल पे ट्रेड लिया होगा जरूर मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि ऑयल बेस्ड जो भी ट्रेड लिया होगा, एशियन पेंट शॉर्ट और इस तरीके से ट्रेड ले सकते हैं आप। तो फिलहाल ऑयल 113 आ चुका है, पूरे ग्लोबल में ऑयल चलता है, उसको प्रेडिक्ट करना सबसे मुश्किल है। यहाँ पे इंडिया में तो आधा मैनिपुलेशन का खेल चलता है, कुछ भी टीवी वाले सुबह से करते रहते हैं फिर उठा देते हैं, लेकिन ऑयल को ग्लोबली प्रेडिक्ट करना मुश्किल होता है। और ऑयल को हमने बहुत सही तरीके से पकड़ा, 103 से 113 के आसपास हम पहुंच चुके हैं। एक और बड़ी चीज हुई है जो है bond yields, US 10 year bond yields आप देखिए 3.91, यहाँ पे बहुत हलचल है। मुझे ऐसा लग रहा है कि फेड के ऊपर बहुत ज्यादा प्रेशर है। फेड को कहीं ऐसा ना हो कि अचानक से आके बोले कि भैया और रेट हाइक करना पड़ेगा, क्योंकि Fed is looking like too little too late. तो फेड लेट है, इन्फ्लेशन हाई है, आउट ऑफ कंट्रोल है, और फेड जो है वो उसको अभी भी सही तरीके से टेम नहीं कर रहा, और इसलिए यहाँ पे आप देख सकते हैं फेड पे प्रेशर डालने के लिए यील्ड ऊपर है।
तो कमोडिटी मैंने आपको बता दी, आपका डॉलर इंडेक्स 98.3 पे है, ऑलरेडी हाईएस्ट पॉइंट पे है। तो ऐसा कुछ नहीं है जो मार्केट को बोले यार कंफर्टेबल है, रैली आ गई 19 20 24 करने लगते हैं। देखिए वो कर रहे थे, वो 15 पे भी कर रहे थे, 15,700 पे भी, वो 17,500 पे भी कर रहे थे, वापस से हम नीचे गिरे और आ गए। लेकिन आप बताइए 17,700 15,700 पे हमने portfolio बनाया था, जो मैंने शेयर भी किया हुआ था अपने टेलीग्राम चैनल पे, ट्रिंकर का लिंक है, तो वो portfolio 15,700 पे मैंने बनाया है, ठीक है। तो मेरे portfolio से अच्छा वही आदमी बनाएगा जो 15,700 के नीचे बनाएगा मोस्ट प्रॉब्ली। तो मुद्दा यह है कि आप अगर 17,500 का portfolio बना के बैठे हैं और आ गया तो आप बड़े खुश हो रहे हो, तो कोई इसमें स्मार्टनेस नहीं है, स्टुपिडिटी है मेरे हिसाब से। तो आपको सत्रह फिफ्टीन सेवन हंड्रेड पे और लेना था और आपका एवरेज 16,500 400 होना चाहिए था। तो सिंपल सी बात है, मार्केट क्या बॉटम बना चुका है? मेरे हिसाब से नहीं। क्या मार्केट 15,700 तोड़ सकता है? Absolutely yes. और अगर ये जो इशू है, आपको पता है जो बाइडेन ट्रेवल कर रहा है टू यूरोप, क्यों? इतनी छोटी चीज है ना, वॉर तो नहीं हो रहा, डिस्कशन हो रहा है, नाटो ये सब चीजें तो हो नहीं रही है, ठीक है। आपको ये बताया जा रहा है टीवी में, लेकिन आप समझो जो बाइडन पोलैंड विजिट कर रहा है, जो कि सबसे बॉर्डर स्टेट है यूक्रेन का, बॉर्डर कंट्री है। तो ये फिलहाल चीजें चल रही हैं, तो ध्यान दीजिए कब कहां से कितना बड़ा कैंडल बन जाए आपको नहीं पता, और बनेगा। लास्ट टाइम भी मैंने कहा था। अब मैं आपको कुछ पॉइंट्स बताऊंगा, इन्वेस्टमेंट को diversify कैसे करना है, इन्वेस्टमेंट को ट्रैक कैसे करना है, फिर हम कंटिन्यू करेंगे अपने Analysis को।
हाय दोस्तों, इससे पहले कि हम वीडियो में आगे बढ़े, यहाँ पे बात करना चाहता हूँ एक बहुत ही बेहतरीन ऐप के बारे में जिसका नाम है Kotak Cherry. आज के समय में आपको पता है कि यूक्रेन और रशिया का वॉर चल रहा है, चाइना ताइवान की टेंशन चल रही है, अमेरिका और नाटो वॉर के एकदम दरवाजे पे खड़े हुए हैं, तो बहुत सारे stockmarket में रिस्क है। तो इस समय पे आपको अपने portfolio को diversify करना बहुत जरूरी है, जैसे कि mutual fund, ETFs, deposits etcetera. अब आप जानना चाहते होंगे कि Kotak Cherry है क्या, तो Kotak Cherry one stop investment application है। मैं इसे वन स्टॉप इन्वेस्टमेंट सोल्यूशन भी कहूंगा। ये आपको हेल्प करता है इन्वेस्ट करने में, mutual fund, NPS, deposit, stocks, trading, सारी चीजों में आपकी मदद करता है। ये एक बेहतरीन ऐप है जो बैक्ड बाई है trusted brand of Kotak. Kotak Cherry की सबसे बेहतरीन बात यह है कि यहाँ पे आप सारे इन्वेस्टमेंट एक ही जगह पे ट्रैक कर सकते हैं। इसके बाद आपको और ऐप्स को इंस्टॉल करने की जरूरत नहीं पड़ती है। इसके की फीचर ये है कि it is not only one stop shop for all your investment, ये जीरो कमीशन लेता है, कोई हिडन चार्जेस नहीं होते हैं। दूसरा इंपॉर्टेंट फीचर इसका ये है कि यहाँ पे आप अपने सारे पोर्टफोलियोज इंटीग्रेट कर सकते हैं और एक ही जगह से उनको ट्रैक कर सकते हैं। ये ऐप stockmarket के नए पार्टिसिपेंट्स के लिए बहुत ही फ्रेंडली है। यहाँ पे आप सीख सकते हैं किस तरीके से आप ट्रेडिंग और इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं स्टॉक मार्केट्स में। Kotak Cherry में आपको मिलता है स्मार्ट डैशबोर्ड, जहां पे आप सारे इन्वेस्टमेंट अपनी नेटवर्थ के साथ ट्रैक कर सकते हैं। Last but not the least, Kotak Cherry आपके डेटा प्रोटेक्शन को टॉप प्रायोरिटी पे रखता है और आपका कोई भी इंफॉर्मेशन मिसयूज ना हो इसका खास ध्यान रखा जाता है। यहाँ पे प्रॉपर सेफ्टी प्रोटोकॉल्स यूज किए जाते हैं। तो I hope आपको ये amazing product from house of Kotak अच्छा लगा होगा। अगर आप इसको चेक करना चाहते हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन पिन कमेंट में मैंने लिंक दे दिया है, तुरंत जाइए, उसको इंस्टॉल करिए, चेकआउट करिए, अपने सारे पोर्टफोलियोज इन्वेस्टमेंट्स को ट्रैक करिए, अपना नेटवर्थ ट्रैक करिए। यहाँ पे आप चेक कर सकते हैं, इन्वेस्ट कर सकते हैं। तो ये सारी फैसिलिटीज Kotak Cherry देता है।
मुझे उम्मीद है कि ये आपको बहुत काम आने वाला है। अब आइए चलते हैं, बात करते हैं अपने वीडियो में एनालिसिस के बारे में।
इससे पहले वीडियो में आगे बढ़े, अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए यार, लाल वाला बटन आपको दिख रहा होगा, अगर दिख रहा है तो मतलब आप यार सही नहीं है, मतलब सब्सक्राइब कर दो और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर जरूर करना। अब यहाँ पे मैं इंपॉर्टेंट बात करूंगा, वो है कि ग्लोबली अगर इंडेक्स की हम बात करें तो वो क्या कर रहे हैं। तो ग्लोबल इंडेक्स जो है अभी भी फॉल शुरुआत नहीं किया है। सबसे अच्छी चीज ये है कि अगर आप बियर हैं और आपको पता है कि फॉल अभी नहीं शुरू हुआ है, तो अगर फॉल शुरू हुआ तो आपके पास नीचे की पूरी जगह है, क्योंकि हम जहां से आए हैं बाउंस होके वो पूरा का पूरा स्पेस कवर कर सकता है मार्केट, इन केस अगर कोई ऐसा ट्रिगर मिल जाए। तो फिलहाल के समय यूएस मार्केट हाई पे है, वहां से गिर सकता है, गिरने की काफी जगह है, अभी तक नहीं गिरा है। तो हमारे पास बस यही है, क्या मार्केट में सारे निगेटिव्स जा चुके हैं, मुझे ऐसा नहीं लगता है। तो फिलहाल यूएस फ्यूचर आप देख सकते हैं फ्लैट टू निगेटिव कह सकते हैं। यूरोपियन मार्केट फ्लैट चल रहे हैं, डॉलर आपका हाई पे है, कमोडिटीज मैंने बता दिया, टेन ईयर यील्ड मैंने बता दिया, और आप यहाँ पे यूएसडी आईएनआर देखेंगे तो 76.3 चल रहा है, जो कि बहुत हाई लेवल है। इससे काफी प्रेशर पड़ता है बैंकिंग स्टॉक्स में, ऑयल ऑलरेडी हाई है। अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे कि किस तरीके से आपके इंडिया में कौन-कौन से स्टॉक्स हैं, क्या सेटअप चल रहा है। सबसे पहले मैं स्टॉक्स से बात करूंगा, तो स्टॉक्स में आपका एक्सिस बैंक सबसे पहला मेरा स्टॉक था। आप देखिए एग्जैक्टली 50 एमए से इसको रिवर्सल इन्होंने कराया है और जो क्लोजिंग दी है आपकी 20 एमए पे है और उसके नीचे इनफैक्ट की है। तो मेरा ये कहना है कि हो सकता है जो बैंकिंग की रैली है वो ओवर हो चुकी हो, कोई भी बाउंस मिलता है 10-12 रुपए का, 735, 737 का दोबारा ये सेलिंग अपॉर्चुनिटी होगी। अगर बाउंस नहीं मिलता है और हम क्लोजिंग दे देते हैं 714 के नीचे, तो मेरे को लगता है कि एक नया फॉल शुरू हो सकता है, जो कि एटलीस्ट आपका 690 तक जा सकता है। तो आपका जो लेवल ब्रेकडाउन होना चाहिए वो 724 नहीं, वो आपका 714 का होना चाहिए। तो 714 से आपको यहाँ पे 20-25 रुपए इजी मिलेंगे। लेकिन अगर आपको रिस्क लेना है तो आपका स्टॉप लॉस किसी भी केस में आज का हाई मान के चल सकते हो 740 होना चाहिए, और आप कंफर्टेबली शॉर्ट तब तक होल्ड कर सकते हो जब तक हम 735 के नीचे हैं, 728 के नीचे हैं, तब तो और कंफर्टेबल है। तो एक्सिस बैंक का फिलहाल ये सेटअप दिख रहा है। अगला जो बैंक है उसकी बात करूंगा वो है इंडसइंड बैंक। इंडसइंड बैंक देखिए इतनी बड़ी, यहाँ से इतना बड़ा फॉल आया 1200 से, और आप देख सकते हैं जिस तरीके का यहाँ कंसोलिडेशन हो रहा है उससे ऐसा लग रहा है कि इसका बेस काफी लंबा चलने वाला है, काफी लंबा बनने वाला है। मेरे हिसाब से एनी पॉइंट ऑफ टाइम 900 का लेवल टूटता है तो आप कम से कम 840, 860 तक जाएंगे। तो ये एक अच्छा शॉर्ट है, इजी शॉर्ट है, बड़ा मूव देता है। तो 900 का एरिया बहुत इंपॉर्टेंट है, और अगर आपको बुलिश होना है तो 950 के ऊपर, अगर 950 क्रॉस कर जाता है इंडसइंड बैंक तो समझ लो बैंकिंग में भी पॉजिटिविटी रहेगी, और इंडसइंड बैंक तो फिर तो रॉकेट हो जाएगा, आपको यहाँ पे कम से कम 50 से 80 रुपए मिलेंगे। तो ओवरऑल इंडसइंड बैंक को ब्रेक करना चाहिए, क्योंकि in comparison to other banks इसने रैली नहीं की है, तो काफी कुछ इसमें पेंडिंग है। लेकिन डिपेंड करता है कि क्या मार्केट में अब इंडसइंड बैंक का जो रैली था यही वाला था और खत्म हो चुका है। अब हम डाउन साइड देख सकते हैं, क्योंकि हम अपने लोअर लेवल से 700 भी जा सकते हैं, आपका 670 के एरिया तक एक बार जा सकते हैं, क्योंकि ये काफी लंबा सपोर्ट है। आप यहाँ पे देख सकते हैं काफी दिनों से होल्ड हो रहा है। यही चीज मैंने आपको डैक्स के बारे में कहा था, इसी टाइप का स्ट्रक्चर बन रहा था जर्मन मार्केट में, और जब उसने तोड़ा था तो आपको पता है किस तरीके का कोहराम मचा था रिसेंटली में, कम से कम ट्वेंटी परसेंट गिरा था हाई से। तो ये काफी वीक स्ट्रक्चर है मेरे हिसाब से। This is not a bullish pattern मेरे हिसाब से। ये हाई था, अच्छा खासा हाई इसने बनाया था, उसके बाद कंसोलिडेशन कर रहा है 960 950 के एरिया में। अगर 950 क्रॉस करता है तो आप जा सकते हो 1100 तक। अगर 950 960 क्रॉस नहीं कर पाता है और किसी भी केस में 900 ब्रेक होता है तो आप जा सकते हो 820 850 तक। अब हम बात करेंगे यहाँ पे आईसीआईसीआई बैंक के बारे में। ओके, आईसीआईसीआई बैंक के बारे में तो मेरे हिसाब से आईसीआईसीआई बैंक का यहाँ पे आप कह सकते हो 19-20 ऊपर नीचे यहाँ पे आपका रेजिस्टेंस था, इसने यहाँ पे ले लिया है, लेकिन फिलहाल 708 705 के नीचे जब तक नहीं जाता, 705 के नीचे, मेरे हिसाब से जब तक 705 का लेवल नहीं तोड़ता है आईसीआईसीआई बैंक तब तक वीक नहीं है। 705 के नीचे आपका नया फॉल स्टार्ट हो जाएगा। मेरा ये मानना है कि जो ये रैली आई है, आप यहाँ पे एक डब्ल्यू बॉटम भी बनाते हो, अगर वो आपका हायर लो होता है या लोअर लो होता है, दोनों केस में अगर लोअर लो भी होता है, आप देखोगे यहाँ पे आरएसआई हो सकता है कि आपका हायर लो बनाए और इस तरीके से आप यहाँ पकड़ लोगे कम से कम कि ये बॉटम एरिया हो सकता है। लेकिन राइट नाउ मार्केट ने बॉटम नहीं बनाया, ये पूरे फॉल का एक बियर मार्केट बाउंस है। सिंपल सी चीज है, जिसको मानना है मानेगा, जिसको नहीं मानना है आराम से portfolio के लिए वेट करो, और जिसको नहीं मानना है तो ले लो सत्रह पाँच सौ पे, वैसे भी साला माल तो अठारह छह सौ पे खरीदा है, तो क्या दिक्कत है। अब हम बात कर लेते हैं nifty की। nifty यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट लेवल 50 एमए से रिवर्सल इसने दिया है। ये आपको बता दूं मैं 20 वीक मूविंग एवरेज भी है एग्जैक्टली सात सत्रह हजार दो सौ तीन सौ के आसपास। इंगल्फिंग कैंडल है, गैप काफी बाकी है, एक बार सोलह हजार नौ सौ नौ सौ पचास तक आ सकता है, लेकिन इंपॉर्टेंट सपोर्ट आपको मिलेगा 16,700 पे। तो कोई भी निगेटिव कंटिन्यू रहता है तो आप दोबारा से 16,700 600 तक आ सकते हैं, तो उसके लिए आपको रेडी रहना है। लेकिन मार्केट जो है आपको एक तरफा मूव नहीं दे रहा है फिलहाल, क्योंकि यूएस मार्केट अभी भी डिसाइसिव मूव नहीं दे रहा है। अब उसके अलावा बात करेंगे तो यहाँ पे गैप अप सेल है, गैप डाउन होता है तो 16,900 950 पे सपोर्ट मिल जाएगा। बैंक nifty की बात करते हैं यहाँ पे बैंक nifty का इमीडिएट सपोर्ट 35,600 पे है। ये ब्रेक होने के बाद ही वीकनेस आएगी, जब तक ये ब्रेक नहीं होता है तब तक बहुत एग्रेसिव ना रहें, यहाँ परेशान कर सकता है, टाइम पास कर सकता है। तो मेरा कहना है एग्रेसिव शॉर्टर्स जो है 35,500 के ऊपर ही शॉर्ट करें, सॉरी उसके नीचे ही शॉर्ट करें, और जो लॉन्ग होना चाहते हैं वो 37,000 के ऊपर, अगर आप बोलते हो 40 50 60 जो भी कह रहे हो nifty बैंकनिफ्टी में, तो बैंक nifty में चालीस हजार बयालीस हजार तभी जाएगा जब 37,200 के ऊपर सर्वाइव करेगा कम से कम 3-4 दिन। अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे